आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है आप टेली का अधूरा ग्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप अकाउंटेंट या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोस को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोज को क्रमा नुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्ले लिस्ट द्वारा टेली के इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम बताएंगे अकाउंट क्या है और ये अकाउंट कितनी प्रकार के होते हैं जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि डवल एंट्रे सिस्टम में प्रत्यक लेंदेन दो खातों को प्रभावित करता है साथ ही अकाउंट की परिभाशा भी बताई थी पर अकाउंट के प्रकार समझने के पहले हमें ऐसा लगता है कि अकाउंट की परिभाशा आपको यहाँ पर फिर से बता दें तो पहले हम यह समझते हैं कि खाता क्या होता है जब किसी व्यक्ती, विशेश, वस्तू, सेवा या आयवे इत्यादी से संबंधित समस्त लेंदेन एक निश्यत स्थान पर तिथिवार और नियमा नुसार रखे जाते हैं तो उसे उसका खाता यानि अकाउंट कहते हैं किसे भी खाते के दो पक्ष होते हैं, डेबिट साइड यानि नाम पक्ष और क्रेडिट साइड यानि जमा पक्ष, डेबिट साइड बाई तरफ होता है और क्रेडिट साइड दाई तरफ होता है, हम इसे एक उधारन से समझ लेते हैं, जैसे हमने राम से एक लाख रुपे उधार लिए और तुकड़ों में उसे वापस चुका दिए देखिए राम का खाता कुछ इस तरह से दिखेगा खाते तीन प्रकार के होते हैं व्यक्तिगत खाते यानि पर्सनल अकाउंट्स व्यक्ति संस्था या उनके प्रतिनिदी से संबंधित खातों को व्यक्तिगत खाते कहते हैं इन्हें तीन श्रिणियों में बाटा गया है पहला है प्राकृतिक या स्वाभविक खाते यानि से संबंधित खाते जैसे राम श्याम मोहन व्यापार के स्वामी का पुंजी खाता इत्यादि खाते इसी श्रणी में आएंगे दूसरा है कृत्रिम खाते यानि आर्टिफीशियल पर्सनल अकांट्स कृत्रिम खातों में व्यावसाय से जुड़ी हुई निगम और संस्थाओं से संबंधित खाते आते हैं जैसे बीमा बैंक व्यापारिक संस्था सवी लेंदार और देंदार इत्यादि तीसरा है प्रतिनिधित्व खाते रिप्रेजेंट करता है जिसकी सेलरी ड्यू हो चुकी है यानि देना थी पर दी नहीं गई सिर्फ उसका प्रोवीजन कर लिया गया है यह तो हमने बात की परसनल अकांट्स की अब हम देखते हैं दूसरी प्रकार के खाते जिनको हम कहते हैं रियल अकांट्स यानि वास्तविक खाते ऐसे ख खाते यानि टैंजिबल रियल अकांट्स जिन संपत्तियों को छुआ जा सके उन्हें मूर्थ संपत्ति कहते हैं और इनके खातों को मूर्थ खाते जैसे बिल्डिंग अकांट फरनीचर अकांट वीकल अकांट मशीनरी अकांट कैश अकांट इत्यादी दूसरा है इसमें अ अमूर्द खाते याने Intangible Real Accounts, जिन संपत्तियों को छुआ न जा सके उन्हें अमूर्द संपतियां कहते हैं और इनके खातों को अमूर्द खाते, जैसे Goodwill, Trademark, Patents, Copyrights, इत्यादि, तीसरे टाइप के खाते हैं नाममात्र के खाते याने Nominal Accounts, ऐसे खाते जो Income and Expenses तथा Profit and Loss से संबंधित होते हैं, Nominal Accounts कहलाते हैं, जैसे कि Purchase Accounts, Sells Accounts, Interest Accounts, Discount Allow, Discount to Receive, Salary Account, Depreciation Account, Advertisement Expenses, Insurance Account, इत्यादि, इस तरह के खातों की अवधी मात्र एक वर्ष रहती है, वर्ष के अंत में इस तरह के सभी खातों को Trading and Profit and Loss Account में ट्रांसफर करके बंद कर दिया जाता है, इस वीडियो में आपने जाना की Account क्या है और Accounts कितने प्रकार के होते हैं, अगली वीडियो में हम बताएंगे की Golden Rules of Accounting क्या हैं, क्या है, जाना की सब्सक्राइब कर दो करेंएंगे की खाता हैं,